उतरप्रुदेश विधान परिश्रत के चुनाव को लेकर बीजिपी ने बड़ा दावा कर दिया है कि उसने अज 27 सीटों पर हुए चुनाव में विरोधियों को बुरी तरीके से हरा दिया है रिपोर्ट देखिया मोधी योगी का चला चादू मतम मनाए बीजेपी वीरोधियो कि यूपी विधान परिशद चुनाव बीजेपी के डबल जी लगता है एक महिने के अंदर उतरपर देश में बीजेपी योगी सरकार के नेत्रुक में अपने वीरोधियों को हार का डबल टोस देने जा रही मेलसी के चुनाव हो रही है खुद सीम योगी ने वोट डाल कर अखलेश यातों कि समझवादी पार्टी समझ सभी विरोधियों को चित करने का दावा कर दिया है पीजेपी डंके के चोट पर कह रही है कि इसमर यूपी विधान परशद के चुनाव में बीजेपी विरोधियों का सुप्रासाफ हो जाएगा यूपी के डिप्टी सीम केशों परसाद मौरे ने पर्याग राज में दावा किया कि बीजेपी विधान परिशद के सभी 27 सीटों पर जीतने जा रही है हम आपको बता दे कि आज 9 अप्रेल को यूपी विधान परिशद यानि अमलसी के चुनाव हुए है उत्तरपरदेश विधान परिशद के 36 में से 27 सीटों पर मतदान हुआ है जबकि 9 सीटों पर बीजेपी के अलावा दूसरी पार्टियों के परत्याशी मैदान में उत्रे ही नहीं इस वज़े से 9 सीटों पर बीजेपी परत्याशों के नेविरोध निर्वाचन तै हो चुका है यनि अखलेश रादों की पार्टि भी 9 सीटों पर बीजेपी के सामने बिना लड़ही हार मान चुकी है अखलेश रादों का आ रोप है कि यूपी विधान परिशक चुनाव में बीजेपी बहुबल और पैसे के जरिया धांदली करकर चुनाव जीतना चाह रही है जबकि बीजेपी नेता इस अखलेश रादों की बौखलाहत बता रही है बहुमत जैसे सरकार हम लोग बनाएं वह ऐसे बहुमत से सारी MLC आएंगे भारती जिनता पर्टी पुझे महाराजी का परशम फिर लहराएगा मुदी योगी जी जिन्दाबाद जनता चारी यूपी विधान परिशन चुनाव यानि MLC के चुनावी नतीजे 12 अपरैल को आएंगे लेकिन जिस तरह से बीजेपी 36 में से 9 सीटों पर बिना लड़ी जीत दर्ज करने जा रही है उसे देखकर ऐसा लगता है कि बीजेपी 27 सीटों पर भी अखलेश यादों दूसरे विरोधियों को बुरी तरह से चुनाव में हरा देगी यानि यूपी में मोधी योगी का जादू विरोधियों को डबल हार का स्वाच चखाने जा रहा है अब 12 अप्राइल को पता चलेगा कि बीजेपी के जीत के दावों में कितना दम है पिरो रिपोर्ट जी मीडिया